दोस्तों ये है नई Yamaha Aerox 155 जो कि एबीएस के सपोर्ट के साथ आता है। भाई इस स्कूटी में ऐसे ऐसे फीचर्स आपको देखने को मिल जाने वाले हैं जो कि भाई भाई महंगी से महंगी बाइक में आते हैं। यहाँ पे मैं बता दूं इसमें कुछ ऐसे कमाल के फीचर्स हैं जो किसी और स्कूटर में आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तो भाई सबसे पहले अगर मैं इसके लुक की बात करूँ तो यहाँ पर आप देख पाएंगे काफ़ी ज़्यादा एरोडायनेमिक लुक में इसको बनाया गया है। वहीं जो इसका डिज़ाइन है भाई काफ़ी ज़्यादा बाइक से मिलता जुलता है और स्कूटी से भी दोनों के कॉम्बिनेशन में इसे बनाया गया है। वहीं अगर मैं व्हील की बात करूं तो काफ़ी बड़े बड़े व्हील्स इसमें देखने को मिल जाते हैं बाइक की तरह। वहीं यहाँ पर आपको भाई रेडिएटर भी देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर ऑयल कूल टेक्नोलॉजी, साथ ही यहाँ पे डबल सस्पेंशन आपको देखने को मिलेगा जैसे बिल्कुल बाइक में मिलता है। वहीं अगर मैं बात करूं भाई इसके मीटर क्लस्टर की तो यहाँ पे आपको डिजिटल मीटर क्लस्टर ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी के साथ मिल जाएगा भाई, आप देख पाएंगे। तो चलिए बात करते हैं इसके फ्रंट प्रोफाइल की। भाई अगर मैं बात करूँ इसके फ्रंट की तो यहाँ पर आप देख पाएंगे जहाँ पर हेडलाइट होती है भाई वहाँ पर आपको ब्लैक कलर की विंडशील्ड देखने को मिल जाती है। ग्लासी लुक में आप देख पाएंगे यहाँ पर विंडशील्ड दी है और इसके साइड में आपको कार्बन फाइबर ब्लैक कलर का आपको देखने को मिल जाता है। भाई यहाँ पे ब्लू कोर का एक स्टिकर देखने को मिल जाता है। इसके फ्रंट बॉडी पैनल की बात करें तो यहाँ पे नंबर प्लेट के लिए स्पेस देखने को मिल जाता है और ये वाला जो हिस्सा है भाई आप देख पाएंगे यहाँ पे एक लोगो देखने को मिलता है यामाहा का। यहाँ पर आपको मैट ब्लैक फिनिशिंग देखने को मिल जाती है और यहाँ पे आपको शाइनिंग अपीयरेंस देखने को मिलता है। ये है भाई इसका डीआरएल और यहाँ पर आपको एरोक्स का लोगो देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपको यामाहा का लोगो देखने को मिल जाता है। इसके हेडलैम्प की बात करें भाई तो यहाँ पर नीचे की तरफ आप देख पाएंगे लो बीम हाई बीम के लिए यहाँ पे आपको एलईडी बेस्ड हेडलैम्प देखने को मिल जाता है और जो इंडिकेटर है वो काफी नीचे की तरफ यहाँ दिया हुआ है। अब आ जाते हैं इसके फ्रंट मडगार्ड पे। तो भाई अगर मैं इसके मडगार्ड की बात करूं तो डुअल टोन कलर में मडगार्ड है, फाइबर का देखने को मिल जाता है। वहीं अगर मैं इसके सस्पेंशन की बात करूं भाई तो सस्पेंशन आपको यहाँ टेलीस्कोपिक देखने को भाई मिल जाने वाला। इसके फ्रंट में आपको भाई डिस्क ब्रेक का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। अगर मैं इसके कैलिबर की बात करूं भाई तो यहाँ पे निसिन का कैलिबर देखने को मिल जाता है और इसके फ्रंट में 230 mm का डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाने वाला है। अब बात कर लेते हैं भाई हम इसके टायर की। अगर मैं टायर की बात करूं तो इसके फ्रंट में आपको 110 80 14 का ट्यूबलेस टायर फ्रंट में देखने को मिल जाता है जो कि काफी हैवी और काफी बड़ा टायर है। इसके साइड बॉडी पैनल का जो डिजाइन है वो काफी ज्यादा यूनिक है। यहाँ पर आप देख पाएंगे भाई ग्रे कलर और यहाँ पे सिल्वर और ग्रे के कॉम्बिनेशन में ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे 155 का ऑयल कूल टेक्नोलॉजी वाला भाई इंजन इसमें आपको देखने को मिल जाता है। जो इसका लुक है भाई काफी ज्यादा प्रीमियम सा देखने में लगता है। साइड बॉडी पैनल पे अगर हम यहाँ आए तो भाई जो फुटरेस्ट है, फुटरेस्ट का जो स्पेस है आप देख सकते हैं। फुटरेस्ट आपको भाई अलग अलग सेपरेट मिलता है। यहाँ पर आपको एरोक्स का एक स्टिकर देखने को मिलता है और वीवीए टेक्नोलॉजी वाला इंजन इसमें आपको देखने को मिल जाने वाला है भाई। तो ये है इसके साइड का लुक। यहाँ पे सिल्वर और ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिलेगा। इसके साइड में भी आपको थोड़े से ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे एक 155 का स्टिकर आप देख पाएंगे। इसमें ग्रैब हैंडल नहीं मिलता क्योंकि नीचे की तरफ आपको ग्रैब हैंडल की ग्रिप साइड में इसमें दे दी गई। अगर मैं इसके मीटर कंसोल की बात करूं तो यहाँ पे भाई आपको डिजिटल मीटर कंसोल मिलता है ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ, जहां पे आप देख पाएंगे भाई आपको स्पीडोमीटर, यहाँ पे टाइम आप देख पाएंगे, ये है भाई इसका स्पीडोमीटर। यहाँ पे आप फ्यूल का इंडिकेशन देख पाएंगे भाई। यहाँ पे आपको भाई बहुत सारे अलर्ट्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको एबीएस की लाइट देखने को मिल जाती है। जब आप इंडिकेटर ऑन करते हो तो इंडिकेटर का जो इंडिकेशन है यहाँ पर होगा।
नीचे की तरफ आपको देख पाएंगे भाई ये जो ग्लासी सा फिनिशिंग है साइड बाय साइड, और नीचे की तरफ आपको एक लोगो मिलेगा यामाहा का। यहाँ पर भी भाई जैसे बहुत सारे कई सारे फीचर्स है जो देखने को मिल जाते हैं, हो सकता है शायद आप क्लियरली ना देख पा रहे हो अभी, बट दोस्तों जब आप ड्राइव करेंगे तो इसमें आपको phone alert, battery status, call alert, ये सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। अगर मैं साइड मिरर की बात करूं तो साइड मिरर का लुक आप देख सकते हैं। इसकी ग्रिप की बात करें तो रबर की ग्रिप देखने को मिल जाती है और यहाँ पे भाई क्रोम के साथ आपको इसमें लीवर देखने को मिल जाने वाला है। इसके राइट हैंडल बार पे भाई यहाँ पे आपको देखिए ये ऑटोमेटिक वाला बटन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे हैजार्ड वाला फीचर भी आपको देखने को मिल जाता है। देखिए हैजार्ड लाइट आप ऑन करेंगे और यहाँ से भाई आपको इंजन स्टार्ट का बटन देखने को मिल जाने वाला है। अब आ जाते हैं इसके लेफ्ट हैंडल बार की तरफ, तो यहाँ पे लो बीम हाई बीम का बटन, आगे आपको पास का स्विच देखने को मिल जाता है भाई, ये है इसका इंडिकेटर का बटन और ये है इसके हॉर्न का स्विच देख पाएंगे। हैंडल बार ऊपर से देख सकते हैं भाई, इस तरह से इसका लुक है। अब हम आ जाते हैं भाई यहाँ पे, अगर मैं इसके की की बात करूँ तो मैं आपको इसकी की भी निकाल करके दिखा देता हूँ भाई। ये है इसके की का लुक, आप देख सकते हैं काफ़ी यूनिक सी की है और काफ़ी ज़्यादा क्वाइट सिमिलर है होंडा एक्टिवा से। भाई एक्टिवा में जैसे लॉकिंग सिस्टम आता है, मुझे तो बिल्कुल सिमिलर लगा एक्टिवा के ही जैसा। यहाँ पे आपको लॉक सिस्टम देखने को मिल जाता है, यहाँ से आप इसे घुमा करके लॉक कर देंगे, जैसे ये लॉक हो गया तो अब यहाँ पर आप देख पाएंगे भाई जैसे ही की लगा करके आप इसको टर्न करेंगे तो इसका जो लॉक है वो ओपन हो जाएगा। रुकिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए भाई जैसे हम इसको इसमें फंसाएंगे, फंसा करके ऐसे टर्न करेंगे, देखिए यहाँ पर लॉक थोड़ा सा मुश्किल हुई मुझे ओपन करने में, लेकिन ये ओपन हो गया। बट यहाँ पर आप देख पाएंगे जो इसकी की है भाई, उसका जो यहाँ पे जो सिस्टम है वो पूरा जो है एक्टिवा की तरह देखने को मिल जाता है। जैसे नीचे वाला बटन आप प्रेस करेंगे भाई तो यहाँ पे जो है आपका जो स्पेस है साइड वाला वो ओपन हो जाएगा। देखिए बूट स्पेस मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ, ये है इसका बूट स्पेस। आप देख सकते हैं, आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि यहाँ पे जो इसका स्पेस है काफ़ी ज़्यादा स्पेस आपको देखने को मिल जाता है, बट देखने में ऐसा बिल्कुल नहीं लगता कि भाई इतना ज़्यादा स्पेस आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं भाई ये बैटरी के लिए स्पेस दिया हुआ है जहाँ पर बैटरी लगाई गई है स्कूटी की। अब दूसरी चीज़ मैं खोल के दिखाता हूँ भाई इसका फ्यूल टैंक कहाँ से ओपन होता है। तो ऊपर जैसे ही आप प्रेस करेंगे भाई यहाँ पे इसका फ्यूल टैंक ओपन हो जाएगा। तो ये रही इसकी फ्यूल टैंक लीड। अब यहाँ पर आपको भाई ई ट्वेंटी वाला अपडेट देखने को मिल जाता है, ई ट्वेंटी वाला फ्यूल आप इसमें डलवा पाएंगे। यहाँ पर आपको पाँच दशमलव इक्यावन लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है, मतलब आप तकरीबन छः लीटर तक अप्रॉक्सीमेट पेट्रोल इसमें डलवा पाएंगे भाई। तो ये है इसका साइड से लुक, आपको दिखा दूं मैं राइट साइड का इसका लुक। ये है भाई इसके राइट साइड का लुक, आप देख सकते हैं यहाँ पर जो इसका डिजाइन है वो काफी यूनिक सा डिजाइन देखने को लग रहा है भाई। यहाँ पर जो है जो एयर फिल्टर होता है उसको यहाँ पर लगाया गया है। वहीं अगर मैं इसके रियर शॉक एब्जॉर्बर की बात करूँ तो यहाँ पे आपको motorcycle type twin shock absorber देखने को मिल जाता है, जो कि भाई नॉर्मली किसी स्कूटी में आपको देखने को नहीं मिलने वाला है। वहीं आपको साइड में रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाता है भाई। यहाँ पर आपको देखिए ग्रैब हैंडल दिया हुआ है, जैसे मैंने बताया कि इसके साइड में ग्रैब हैंडल मिल जाता है, ग्रैब हैंडल आपको अलग से नहीं मिलेगा, यहीं पर आप देख पाएंगे। यहाँ पे आपको यामाहा का लोगो देखने को मिल जाता है। पीछे की तरफ आपको भाई इंडिकेटर जो है वो आपको हेलो एलईडी बेस देखने को मिल जाता है। ये देख सकते हैं भाई इसकी टेल लैंप है, इसकी टेल लैंप भी काफी अच्छी है भाई, एलईडी बेस्ड है। यहाँ पे आपको लाइट मिलेगी जिससे आपकी नंबर प्लेट की विजिबिलिटी बनी रहे और जो इंडिकेटर है वो काफी यूनिक सा देखने को मिल जाता है।
पीछे की तरफ भी आप, आपको एक रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाएगा। अगर इसके एग्जॉस्ट की बात करें तो भाई यहाँ पे आप देख पाएंगे सिंगल बैरल एग्जॉस्ट आपको इसमें देखने को मिल जाता है मैट ब्लैक फिनिशिंग के साथ। इसमें आपको फाइबर का मफलर देखने को मिल जाता है। वहीं अगर मैं इसका लुक दिखाऊं, देख सकते हैं भाई इस तरह से इसका लुक है। वहीं अगर मैं बात करूं भाई इसके टायर की, तो इसके रेयर में जो टायर है वो काफ़ी चौड़ा टायर आपको देखने को मिलता है। इसके रेयर में आपको 140 70 14 का ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाता है भाई, बहुत चौड़ा है और साइड से कर्वी डिजाइन है जिसकी वजह से इसमें स्किडिंग नहीं होगी। अगर मैं इसके रेयर ब्रेक की बात करूं तो यहाँ पे ड्रम ब्रेक मिलता है 130 mm। और भाई इंजन को कूल रखने के लिए यहाँ पे आपको रेडिएटर देखने को मिल जाता है जो कि काफी कमाल की बात है। यहाँ पे ऑयल कूल टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाने वाली है इस स्कूटी में। अगर मैं बात करूँ इसकी ओवरऑल लेंथ की तो 1980 mm ओवरऑल लेंथ है। अगर मैं वजन की बात करूँ 126 किलो इसका वजन है और इसकी जो ग्राउंड क्लियरेंस है भाई 145 mm देखने को मिल जाने वाली है। अब मैं बात कर लेता हूँ भाई सबसे इंपॉर्टेंट इसके इंजन की। इसमें आपको 155 सीसी का इंजन देखने को मिल जाता है जो कि liquid cooled 4 stroke S O H C 4 valve वाला इंजन आपको देखने को मिल जाने वाला है, जहां पे मैक्सिमम पावर 11 किलो वाट की जनरेट करता है 8000 आरपीएम पे। वहीं मैक्सिमम टॉर्क 13.9 न्यूटन मीटर की जनरेट करता है भाई 6500 आरपीएम पे। यहाँ पे आपको फ्यूल इंजेक्शन टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाने वाली है। अब मैं आपको बता दूं भाई कि मैं ये वीडियो बजरंग मोटर से बना रहा हूं और अगर मैं इसके प्राइस की बात करूं तो ये 1,80,000 रुपये की है ऑन रोड शहर प्रयागराज में। मैं प्रयागराज से ये वीडियो बना रहा हूं। तो भाई वीडियो हमारा अगर आपको पसंद आया हो तो उसे लाइक करके चैनल को भी भाई सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you guys.